Hello friends, welcome back to AsadXplains. COVID nineteen vaccine की खुशखबरी को आए अभी ज़्यादा वक्त नहीं गुजरा था कि एक ऐसी शॉकिंग खबर आई है जिसने दुनिया भर की सरकारों को फिर से हिलाकर रख दिया है। UK में एक नया strain पाया गया है इस coronavirus का। virus में mutation हो गई है और ये नई mutation बताई जा रही है 70% ज़्यादा इन्फेक्शियस है। इसी के चलते दुनिया भर की कई सरकारों ने flightban लगा दिए हैं। Austria, Belgium, France including India ने भी flightban लगा दिया है UK से आने वाली flights पर। लेकिन सवाल यहाँ पर ये उठता है कि ये जो नया strain है ये कितना और ज़्यादा खतरनाक है इस पुराने वाले covid19 के virus से। क्या vaccine इस नई mutation पर इफेक्टिव होगी या नहीं होगी? आइए जानते हैं ये सारी चीज़ें आज की इस वीडियो में। ये सिर्फ पिछले हफ्ते की ही खबर है दोस्तों कि UK में अनाउंस किया गया कि इन्होंने एक नया strain डिस्कवर किया है sarscov2 virus का। जैसा कि आप जानते हैं जो virus है उसे sarscov2 कहते हैं और जो disease इस virus से होती है उसे covid19 कहते हैं। लंदन में पिछले एक हफ्ते में जो daily number of COVID-19 cases हैं वो ऑलमोस्ट डबल हो गए हैं और ये पाया गया है कि जो नए केसेस हैं उनमें से 60% केसेस इस virus के नए strain से आ रहे हैं। इस नए strain को नाम दिया गया है V U I dash twenty twenty twelve slash zero one. ये जो नाम है ये डेट से ही आता है। पर ये नया strain आया कहाँ से? सिंपली mutation से। तो अगर आप एक बार समझ लेंगे कि mutation क्या होता है और कैसे काम करता है तो आपको ये पूरा इशू ईजिली समझ में आ जाएगा। Mutation शब्द सुनकर शायद पहली चीज़ जो आपके दिमाग में आएगी वो है x-men की फिल्में, क्योंकि इनमें म्यूटेंट्स को दिखाया गया है। फिल्मों में हमेशा बढ़ा चढ़ाकर mutation को दिखाया जाता है, लेकिन रियलिटी में दोस्तों mutation एक ऐसी चीज़ है जो हर वक्त होती रहती है। धरती पर रहने वाले हर लिविंग ऑर्गेनिज्म में, इंसानों में, जानवरों में, पेड़ पौधों में और वायरसेस में भी। इनफैक्ट mutation एक ऐसी एसेंशियल चीज़ है कि अगर ये नहीं होगी तो एवोल्यूशन नहीं हो सकता है इसके बिना। हम लोग आज यहाँ धरती पर एग्जिस्ट नहीं करेंगे इसके बिना। तो क्या मतलब है इसका? सिंपली कहें दोस्तों तो mutation होती है एक मिस्टेक जो जीन्स में आती है जीन्स को कॉपी करते वक्त। बेसिकली dna का जो सीक्वेंस है, इस सीक्वेंस में चेंज आता है तो इसे mutation कहते हैं। Mutation कई reasons की वजह से हो सकती है, लेकिन मेनली दो reasons हैं। पहला रीज़न है environmental reasons. आपके आसपास के एनवायरनमेंट में कुछ चेंज आता है, जैसे कि nuclearradiation आपके सेल में mutation कॉज कर सकती है, या फिर सूरज से निकलने वाली अल्ट्रावायलेट रेज आपके सेल में mutation कर सकती है, और ये अच्छी चीज़ नहीं है। इस mutation के वजह से आपको इवेंचुअली कैंसर हो सकता है। इसलिए कहते हैं जब भी अल्ट्रावायलेट इंडेक्स हाई हो सन का, तब बिना सनस्क्रीन के बाहर ना निकला करें। लेकिन दूसरा रीज़न है mutation के पीछे रिप्रोडक्शन। जब भी कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म रिप्रोड्यूस करता है तो mutation होती है। dna को कॉपी करते वक्त कुछ ना कुछ गलतियां हमेशा होती हैं और कई बार ये गलतियां अच्छी चीज़ होती हैं। Mutation नेचुरल सिलेक्शन में मदद कर सकती है, एवोल्यूशन के दौरान मदद कर सकती है। दुनिया भर में जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं इन सब के इवोल्यूशन के पीछे mutation रिस्पॉन्सिबल है। लेकिन होता क्या है, in majority of cases mutation helpful नहीं होती, बेनिफिशियल नहीं होती।
ज़्यादातर टाइम ये एक डिसएडवांटेज होता है या फिर ये यूजलेस होती है। जैसे कि कई बच्चे ऐसे पैदा होते हैं जिनके तीन हाथ हों या छः उंगलियां हों हाथों पर। अब इससे कोई ज़्यादा बेनिफिट तो नहीं होता, लेकिन है Mutation ये एक। तो अब covid19 पर वापस आते हैं दोस्तों। वायरसेस में भी यही कहानी है। कुछ वायरसेस में dna की जगह rna होता है। sarscov2 virus में भी एक rna है। rna सिंगल स्ट्रैंड होता है और dna डबल स्ट्रैंडेड होता है। तो रिप्रोडक्शन करते वक्त rna में गलती होने के ज़्यादा चांसेस हैं, तो इसलिए rna वाले जो वायरसेस हैं उनमें Mutation ज़्यादा देखने को मिलती है। लेकिन Mutation होना वैसे भी बड़ी आम चीज़ है दोस्तों। UK के जेनेटिक स्पेशलिस्ट ने बताया है कि sarscov2 virus में ग्लोबली हर महीने एक या दो Mutation होती हैं। तो आप सोच सकते हैं ये रेट है जिस रेट से म्यूटेशंस हो रही हैं sarscov2 virus में। और इनमें से ज़्यादातर म्यूटेशंस जैसे मैंने कहा यूजलेस होती हैं, कुछ ज़्यादा फर्क नहीं पड़ता। लेकिन UK में जो Mutation हुई है इसमें अनयूजुअली कुछ लार्ज नंबर ऑफ चेंजेस देखने को मिले। इनमें से एक बड़ा चेंज बताया जा रहा है कि virus पे जो स्पाइक्स लगे हुए हैं, इन स्पाइक्स प्रोटीन में चेंज आया है। और ये स्पाइक्स बेसिकली बताते हैं कि ये ह्यूमन सेल को कैसे इन्फेक्ट कर रहा है। कहा जा रहा है कि इन स्पाइक्स में कुछ ऐसे चेंजेस आए हैं कि ये virus अब ज़्यादा आसानी से बाइंड कर सकता है ह्यूमन सेल्स पर, जो कि इसे ज़्यादा इन्फेक्शियस बनाता है। बीबीसी की रिपोर्ट के हिसाब से कुछ साइंटिस्ट का कहना है कि ये नया वाला strain 70% ज़्यादा इन्फेक्शियस है एज़ कंपेयर टू जो पुराना virus का strain था। और आज के दिन UK में जो मेजॉरिटी केसेस देखने को मिल रहे हैं वो इस नए strain की वजह से ही हैं। लेकिन इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि ये जो नया strain है क्या ये ज़्यादा deadly है, क्या इससे ज़्यादा लोग मरेंगे? यहाँ पर दोस्तों england के चीफ मेडिकल ऑफिसर का कहना है कि ऐसा अभी तक कोई भी एविडेंस नहीं है जो प्रूव करता हो कि ये ज़्यादा deadly है पुराने strain के कंपैरिजन में। इनका ये भी कहना है कि अभी और रिसर्च करने की ज़रूरत पड़ेगी एक्चुअली में ये चीज़ फुल्ली प्रूव करने के लिए। लेकिन हिस्ट्री हमें अच्छी न्यूज़ सुनाता है इसके रिगार्डिंग। पास्ट में जब भी वायरसेस ने अपने आप को म्यूटेट किया है, उन्होंने म्यूटेट करके खुद को ज़्यादा इन्फेक्शियस तो बना लिया, लेकिन वो कम deadly हो गए। अक्सर यही होता है, जो वायरसेस ज़्यादा इन्फेक्शियस होते हैं वो कम deadly होते हैं और जो कम इन्फेक्शियस होते हैं वो ज़्यादा deadly होते हैं। अगला इंपॉर्टेंट सवाल ये है कि क्या vaccine काम करेगी इस नए strain पर? और यहाँ पर भी अच्छी खबर है दोस्तों, क्योंकि UK के प्राइम मिनिस्टर Boris Johnson ने कहा है कि there is no evidence suggesting vaccines will be any less effective against the new variant. France के हेल्थ मिनिस्टर और Germany के हेल्थ मिनिस्टर, इन दोनों का भी यही कहना है कि अभी तक जो भी हमें पता है इस नए strain के बारे में, जितनी भी vaccine बनाई जा रही हैं ये उतनी ही इफेक्टिव होंगी इस नए strain के खिलाफ जितनी इफेक्टिव ये पुराने strain के अगेंस्ट है। लेकिन कुछ साइंटिस्ट यहाँ पर कंसर्न ज़रूर हैं, जैसे कि professor Ravi Gupta University of Cambridge से, जिनका कहना है कि अभी तक तो Mutation में ऐसा कुछ नहीं हुआ है जिससे प्रॉब्लम हो, लेकिन टाइम के साथ साथ ऐसी Mutation ज़रूर आ सकती हैं जिस पर vaccine इनइफेक्टिव हो।
ऐसे सिनेरियो के लिए एक वर्ड है vaccine एस्केप, यानी virus में इतनी म्यूटेशंस हो गई कि vaccine उस पर काम नहीं कर पा रहा उस virus पर, इसे vaccine एस्केप कहते हैं। इन्हीं सारी reasons की वजह से दोस्तों और ज़्यादा ना पता होने के कारण दुनिया भर की कई सरकारों ने कुछ सरप्राइजिंगली सख्त कदम उठाए हैं, जैसे कि UK में एक इमरजेंसी lockdown डिक्लेयर कर दिया गया। कई कंट्रीज़ जैसे कि France, Italy, Austria, Belgium, Netherlands, Canada, Germany, India, इन सब ने flightban लगाया है UK से आने वाली flights पर। और इनफैक्ट Germany ने यह भी कहा है कि शायद वो साउथ अफ्रीका से आने वाली flights पर भी flightban लगा दे, क्योंकि साउथ अफ्रीका में एक और mutation पाई गई है। वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन का यही कहना है कि वो UK से आने वाले डेटा को एनालाइज करते रहेंगे और लेटेस्ट अपडेट देते रहेंगे कि इसके रिगार्डिंग हमें क्या करना चाहिए। लेकिन कुछ सवाल यहाँ पर डेफिनेटली खड़े होते हैं दुनिया भर की सरकारों पर कि कब तक ऐसे इमरजेंसी और सरप्राइजिंग मेजर्स, लॉकडाउन्स और फ्लाइट बैन्स किए जाएंगे। म्यूटेशंस होना बड़ी आम बात है और वायरसेस हिस्टोरिकली भी होते रहे हैं, लेकिन इसका मतलब ये तो नहीं कि कॉन्स्टेंटली हर कुछ महीने बाद ऐसे फ्लाइट बैन्स, लॉकडाउन्स लगा दिए जाएं जिससे कि एक कंट्री की फंक्शनिंग पूरी तरह से रुक जाए, इकोनॉमी चलनी बंद हो जाए। आपकी क्या राय है इस बारे में नीचे कमेंट्स में लिखकर ज़रूर बताइए। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा दोस्तों तो इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए, इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन की घंटी बजा दीजिए। फिर मिलेंगे अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। See you guys.